सो गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने facebook page reels को वायरल किस प्रकार से कर सकते हो, ठीक है। आपने काफ़ी सारे बंदे भाई को ऐसे देखे होंगे कि जिन्होंने अपने रील्स डाला और उनका पहला रील्स पे मिलियंस में व्यूज आ जाते हैं, ठीक है। और फेसबुक रील्स पोस्ट करने से आपको क्या होगा कि आपको फेसबुक रील्स बोनस मिलेगा। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि अगर आपके फेसबुक पे फॉलोअर्स, फेसबुक पेज पे फॉलोअर्स इंक्रीज नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है कि फेसबुक रील्स डालना है। और रील्स किस प्रकार से डालना है, कौन कौन से हैशटैग लगाना है, उसको बूस्ट किस प्रकार से करना है, टोटल का टोटल डिटेल आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक कंप्लीट देखिएगा, वीडियो में कहीं मत जाइएगा, क्योंकि अगर आज ये वीडियो का आप कंप्लीट देख लेते हो तो आपके फेसबुक पेज रील्स पे जो है वो व्यूज तो आएंगे ही आएंगे, साथ ही साथ आपके फेसबुक पेज पे फॉलोअर्स भी इंक्रीज होंगे, जिससे आपका क्या होगा कि फेसबुक पेज मोनेटाइजेशन में आपको हेल्प मिलेगा, क्योंकि फेसबुक पेज मोनेटाइजेशन में दस हजार फॉलोअर्स का क्राइटेरिया पार करना होता है। और जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि शॉर्ट्स प्लेटफॉर्म में जैसे ही टिकटॉक बैन हुआ, शॉर्ट्स प्लेटफॉर्म में एक अलग ही होड़ आ गई, यूट्यूब अपना शॉर्ट्स ला दिया और शॉर्ट्स वीडियो ज़्यादा वायरल होते हैं, ठीक है। जैसे कि यूट्यूब पे आप देखते होंगे कि शॉर्ट्स वीडियो एक एक घंटा में एक एक मिलियन व्यूज आ जाते हैं और व्यूज आने से आपके फॉलोअर्स भी इंक्रीज होंगे, आपको शॉर्ट्स फंड भी मिलेगा। तो चलिए बिना किसी देरी की आज की इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं।
सो यहाँ से मैंने अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया है, ठीक है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद यहाँ से मैं आ जाता हूँ अपने फेसबुक पेज पे, ठीक है।
सो यहाँ से मैंने अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया है, ठीक है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद यहाँ से मैं आ जाता हूँ अपने फेसबुक पेज पे, ठीक। सो यहाँ से मैं अपना फेसबुक पेज पे आ गया हूँ, ठीक है। फेसबुक पेज पे आने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है कि नीचे देखिए एक रील्स वाला ऑप्शन होगा, ठीक है। रील्स वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। रील्स वाला ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा, आपको क्या करना है कि एक रील्स ले लेना है, ठीक है। यहाँ से कोई सा भी रील्स आपको ले लेना है, ठीक है। अगर आपको, आप अपने वीडियो के बैक कैमरा से रील्स बनाते हैं तो अच्छी बात है। अगर आपको नहीं पता कि मैं अपने वीडियो को रील्स कहां से डाउनलोड करूं, तो फेसबुक पेज आपका जिस रिलेटेड कंटेंट से पेज है उस रिलेटेड से आप यूट्यूब शॉर्ट्स को डाउनलोड करके फेसबुक पे डाल सकते हैं। इससे कोई दिक्कत नहीं होगा और आपका फॉलोअर्स भी इंक्रीज होगा और इससे Copyright वगैरह का कोई खतरा नहीं आएगा। बट आपको ये गलती नहीं करना, अगर आप फेसबुक पेज रील्स को लेके और फिर से फेसबुक पेज पे अपलोड करते हो तो आपका जो है स्ट्राइक आने का जो है खतरा बढ़ जाएगा, आपका Copyright आ जाएगा, ठीक है, फेसबुक पे, जो कि आपका फिर जो है लिमिटेड एड्स आ जाएगा, जिससे कि आपका फेसबुक पेज मोनेटाइज तो हो जाएगा बट उस पर एड्स नहीं चलेंगे और आपका फेसबुक पेज से पैसा नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या करना है कि अपने रील्स को सिलेक्ट कर लेना है। रील्स को सिलेक्ट करने के बाद देखिए काफी सारे बंदे का क्या होता है कि इसीलिए वायरल नहीं होता, रील्स को सिलेक्ट करते हैं, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, पोस्ट कर देते हैं, ठीक है। नहीं भाई, आपको क्या करना है कि आप कहीं से फेसबुक रील्स को जो है उठा रहे हो, ठीक है, यूट्यूब रील्स को उठा के फेसबुक पेज रील्स पे डाल रहे हो, ठीक है। तो आपको फेसबुक पकड़ ना ले, इसीलिए आपको क्या करना है कि यहाँ से इफेक्ट पे क्लिक करना है और कोई सा भी फेसबुक का कोई सा भी बढ़िया सा इफेक्ट कोई भी लेना है और उसको सिंपली यहाँ से क्या करना है, लगा लेना है। जैसे कि मैंने ये इफेक्ट ले लिया जो कि देखने में ऊपर से स्टार गिर रहा है, जो कि देखने में काफी अट्रैक्टिव लग रहा है, ठीक है। इसी प्रकार से आपको कोई सा भी ढेर सारे इफेक्ट्स आपको मिल जाएंगे जो कि देखने में काफ़ी काफ़ी अमेजिंग रहेंगे। तो क्या करना है कि आपको फेसबुक इफेक्ट्स का यूज करना। अगर आप फेसबुक इफेक्ट्स का यूज करते हो तो फेसबुक के लगेगा कि ये मेरा ही ऐप से वीडियो को शूट किया गया है, ठीक है, जिससे Copyright आने का चांस बहुत कम जाएंगे। फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद काफ़ी सारे बंदे क्या करते हैं कि यहाँ से शेयर पे क्लिक करते हैं। नहीं भाई, यहाँ से आपको देख लेना है कि ये आपका अगर पब्लिक नहीं रहेगा तो आपका रील ज़िंदगी में वायरल कभी नहीं होगा। तो इसके लिए क्या करना, आपको प्रोफाइल को अनलॉक करके रखना है और यहाँ से क्या करना है कि जैसे मेरा नॉलेज वाला वीडियो है, ठीक है, तो क्या करना है कि यार टाइटल सबसे बड़ी बात होती है। अगर आपको टाइटल ऐसा लिखना है कि वीडियो जाने से पहले किसी बंदे के पास अगर उसका नेट स्लो है तो वीडियो जाने से पहले उसका टाइटल आपके पास जाएगा, उसके पास जाएगा आपका टाइटल, ठीक है। तो टाइटल में ऐसा वर्ड लिखना है कि जिसको देखने के बाद आदमी उस वीडियो पे रुकने के लिए मजबूर हो जाए, ठीक है। तो मैं टाइटल कुछ इस प्रकार से सोचता हूँ, जैसे मेरा टिप्स है तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे दुनिया का सबसे अमेजिंग फैक्ट्स, ठीक है, इतना लिख देते हैं, ठीक है। इतना लिखने के बाद और क्या करना है कि ऐसे वाला इमोजी लगा देना है, ठीक है। इमोजी लगाने के बाद, ठीक है, इमोजी लगा दिए, इतना कर दिए, अब तो टाइटल देख के बंदे रुक जाएंगे, बट आपका वीडियो वायरल कैसे होगा? तो वायरल होगा आपका वीडियो अगर नया नया आप फेसबुक पेज पे रील्स डाल रहे हो तो आपका वीडियो वायरल होगा हैशटैग की मदद से। अगर आप पुराने हो जाएंगे तो फिर अपने वीडियो को डालेंगे, आपका सब्सक्राइबर बेस अच्छा रहेगा, फॉलोअर अच्छा रहेगा, तो धक्का देगा आपकी वीडियो को, आपकी वीडियो वायरल हो जाएगी। बट अगर आपका शुरू में फॉलोअर्स नहीं है, बीस हज़ार पच्चीस हज़ार फॉलोअर्स नहीं, तो आपको क्या करना, हैशटैग के दम पे अपने वीडियो को वायरल करना है, ठीक है। तो हैशटैग किस प्रकार से लगाना है, तो मेरा फैक्ट्स वीडियो है तो सबसे पहले एफ ए फैक्ट्स ले लेना है, ठीक है, ठीक, फैक्ट्स लिखना है। ऐसे ही करके आपको अपने वीडियो से रिलेटेड 10-15 हैशटैग लगा देने हैं, 10 नहीं 5 हैशटैग लगा दीजिएगा। और देखिए अब आता है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हैशटैग। तो आपको क्या करना है कि आपका पेज का क्या नाम है, ठीक है, तो आपको पेज का जो आपका नाम है, ठीक वही उसी को आपको हैशटैग लगाना है, जिससे आपको फेसबुक का लगेगा कि नहीं इस भाई में कुछ तो दम है, ता, ताकि इसके नए नए हैशटैग बनाएं और इनके वीडियो पे ज़्यादा वायरल होगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या करना है कि हैशटैग ले लेना है, फिर यहाँ से आपको हैशटैग लेना है, हैशटैग फेसबुक पेज, ठीक है, ये सब आपको लेना है क्योंकि आप फेसबुक पेज पे वीडियो डाल रहे हो, ठीक है, ये लेना है, ठीक है, दो हैशटैग हो गया। हैशटैग ट्रेंड लेना है, ठीक है, हैशटैग ट्रेंड लेना है, ठीक है। और हैशटैग एक हैशटैग है, हैशटैग क्या करना है कि हैशटैग फॉर यू लेना है, ठीक ना। हैशटैग लेने के बाद सिंपली क्या करना है कि आपको अपना वीडियो को क्या करना है कि पब्लिश कर देना है, ठीक है। हैशटैग फॉर यू लेने के बाद यहाँ से क्या करना है कि आपको शेयर रील्स पे क्लिक कर देना और आपका जो है रील्स वीडियो वो शेयर हो जाएगा। अब भाई शेयर, अब भाई शेयर तो हो गया मेरा रील्स, अब उसको बूस्टअप कैसे मिलेगा? तो क्या करना है कि जो जो आपके फ्रेंड्स हैं, जो जो आपको फेसबुक पेज पे फॉलो करके रखे हैं, ठीक है, उनका उनका भाई का मोबाइल लेना है या फिर एक ग्रुप बना लेना, अपने वीडियो को लिंक को भेजना और बोलना है कि भाई जिसके पास उसी के पास लिंक को भेजिएगा जो आपकी वीडियो को दो या तीन बार प्ले करके देखे। सब होता है ऑडियंस रिटेंशन का ख्याल। अगर आपका वीडियो पे दोगुना ऑडियंस रिटेंशन आ रहा है तो आपका रील्स वीडियो जो है मिलियंस में व्यू जाएंगे। अगर आपकी वीडियो किसी के पास जा रही है, वो स्लाइड कर दे रहा है, तो आपकी वीडियो का जो है रीच डाउन हो जाएंगे और आपकी वीडियो पे व्यूज नहीं आने लगेंगे, ठीक है। तो जाहिर सी बात है आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक करें। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी समस्या है तो वीडियो के नीचे comment कर दीजिएगा, और ठीक है, और हमारे जो है फेसबुक पेज को इसको भी फॉलो कर लीजिएगा, यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।